दोस्तों Maxima ने अपनी एक बहुती शांदार स्मार्ट वाच को लाँच कर दिया है जिसका नामे Maxima Max Pro Samurai और इसका फुल डीटेल रीवी होने माला है वैसे इस वाच वाच वापको दो फीचर्स ऐसे मिलते हैं जो कि शैसे मैंने अभी तक किसी भी वाच में नहीं देखा तो क्या है वो फीचर्स वीडियो पूरी देखो आप लोगों को सब कुछ पता चाल जाएगा और चैनल पर नए आये हो तो भाई सब्सक्राइब भी कर लो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं तो यहां पर कुछ इस तरह का बॉक्स दिया गया है जहां पर वाच के डिजान जाती है तो यहीं सारे चैसें बॉक्स में दी गई हैं बाकि आते हैं वाच कि तरफ तो देख सकते हैं और इसको करते हैं और फोन से प्र प्ह Jenny तो यहां पर बट्न को प्रेंगा जाए और रहे ह का जाती है अब आगी पैर करना काफी easy है बस application को open करना है उसके बाद जाना है scan for device पे और देख सकते हैं यहाँ पर watch आगी है इस पर tap कर देना है और आसानी से watch पैर हो जाएगी तो यह रही watch और सबसे पहले इसके build quality और design के बाद करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह के design को मिल जाती है जो कि काफी खुबसूरत है और काफी slick watch है बाग इसका size यह बहुत बड़ा नहीं है तो यह सभी रिष्ट पे अच्छी लगने वाली है बिल्ट की बाद के रहे तो यहाँ पर आपको polycarbonate plastic build मिल जाती है बाट इसमें आपको metallic finish दीगे है जो कि दिखने में काफी अच्छी लगती है और यहाँ पर बटन दीगे है वो metal की आपको मिल जाती है तो बिल्ट काफी अच्छी है इसकी और रही बत इस्ट्रैप किये तो यहाँ पर आपको काफी इची quality की 1.85 इंचिस की TFT डिस्पले मिल जाती है जो कि शार्फ है और colors काफी अच्छी आते हैं बाकि brightness के बात करें तो डिस्पले काफी इच्छी खासी ब्राइट है तो आउट दूर में पराम सी यूज़ कर सकते हैं और बिजल के बात करें तो य इसमें आप अपना custom watch face लगा सकते हैं और quality काफी आती है जैसा कि आप देख सकते हैं अप्लिकेशन के बात करें तो आपको 100 से भी ज्यादा watch faces का support भी मिल जाता है और काफी नहीं आपको watch face मिल जाते हैं इसमें बाकिसमें आपको दो तरह की menu style भी मिल जाती है पहली है list view और activity मिल जाएंगे तो यहां पर आपको 100 से भी ज्यादा sports mode मिल जाते हैं जिसमें आपको walking, running, cycling, yoga, दुनिया पर के modes दिये गया है और accuracy के बाद हम लोग आगे करेंगे उसके बाद health मिल जाएंगे तो यहां पर अपको heart rate और SPU का feature मिल जाता है उसके बाद यहां पर weather forecast दिया गय है उसके बाद चलते हैं तो यहां पर music control मिल जाता है उसके बाद breathing exercise और यहां पर camera shutter का feature भी दिया गया है बाकि यहां सब menu shell को change कर सकते हैं उसके बाद यहां पर calendar का support भी मिल जाता है जो की काफी अच्छा feature है और यहां पर पूरे महिने का calendar शो हो जाता है अब चलते हैं तो यहां से language को set कर सकते हैं उसके बाद यहां पर QR code मिल जाता है इसको scan करके application को download कर सकते हैं उसके बाद about और यहां पर reset tribute और shutdown option दिया गया है तो यहीं आपको features मिल जाते हैं इसमें जो कि देखा जाए तो ठीक ठाक है और accuracy की बाद करें तो यहां पर इस watch की accuracy काफी दमदार है सबसे बिसके pedometer की बाद करें तो यहां पर मैंने 100 steps लिए और इसने 100 count किये उसके बाद मैंने उसी को continue प्या और 200 steps लिए और इसने 200 account किये तो जो result आया वह काफी accurate आया इसका हाट रिट के बाद करें तो इसका हाट रिट भी काफी accurate है और मैंने इसको और इसकी सिलिप के अकुरिसी मुझे उतनी कुछ नहीं लगी तो और लिखे तो यहां पर प्राइस के अपोटिंग काफी अच्छी आपको accuracy मिल जाती है इस watch में अभी एक नॉन कॉलिंग व और यहां पर watch में आपको दो option मिलते हैं एक तो cull के कर सकते और दूसरा receive कर सकते और यहां पर जब call को Rice करते हैं तो आप बहुस से बात करने पटेगा यह अगर अपने headphone को फोन से बात कर सकते हैं तो यहां पर आपको वाश में स्पीकर वगरें नहीं मिलता है बट आप वाश में कॉल को रिसीव कर सकते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि अपने स्मार्टफॉन के साथ एरबट्स को या फिर नेकबंड को यूज़ करते हैं तो यहां पर वह से कॉल को र तो यहां पर सारी फीचरस दिया गया है उसके बाद को नोटिफिकेशन दिख जाती है और रैट से सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर आपको शॉट्टकर्ट फीचरस मिल जाते हैं जैसके स्टेप्स हो गया उसके बाद हर स्लिट्रेकिंग मुझी कंट्रोल वेदर फ्रका यहाँ पर हिंदी का सपोर्ट मिल जाता है और अंड़ जा आपको हिंदी को सेलेक्ट कर लेना यहाँ जाएंगे तो यहाँ जा तู «घ्ण कारी सोना गतिवी घो है» काफी यूनिक मिलता है जो कि इससे पहले मैंने किसी भी वाश में नहीं देखा बागी इसकी कनेक्टिविटी काफी सही है और मुझे कोई भी इश्यू दखने को नहीं मिला और एपस बटक बात करें तो यहां पर यहां से वाश को कस्टमाइज कर सकते हैं जैसे कि नोटिफि अब को ठीक टाक मिलती है बट यहां पर मैकसिमा की खुद के अप्लिकेशन का सपोर्ट नहीं मिलता है जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा रही बात इसके बैटरी बैकप की तो यहां पर इसका बैटरी बैकप भी काफी अच्छा है और आपको आराम से पास से इच्छे दि काफी इच्छी मिलती है और इसके अपर अब कर सकते हैं तो काफी सही और अगर आप लेना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वह सिब जाकर ले सकते हैं बाकि कमी की बात करें तो यहां पर जो स्लीप ट्रैकिंग यह उतनी नहीं है और इसके डि सबस्क्राइब करके जाए अगली वीडियो में अपना खयाल रखें बाए